नमस्कार प्यारे बच्चों, देखिए rajasthan gk के इम्पोर्टेंट एवं नए क्वेश्चन आप लोगों के लिए लेकर आ गए हैं। आपकी एग्जाम बीएसटीसी 2024 के लिए क्लास रामबाण साबित होने वाली है, क्योंकि सारे के सारे क्वेश्चन इसी क्लास से पूछे जाने वाले हैं, इसलिए क्लास को मिस नहीं करना है। और लास्ट में कमेंट करके ये ज़रूर बताना है कि आप लोगों ने कितने क्वेश्चन इस क्लास से सही किए हैं, क्योंकि डेली अगर आप लोग ये क्लास लेते रहोगे तो अब की बार बीएसटीसी पार जरूर होगी। तो पहला ही क्वेश्चन शानदार एवं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप कमेंट जरूर करते रहें। राजस्थान में सोम कागदार सिंचाई परियोजना कहां पर स्थित है? सिरोही, उदयपुर, कोटा या फिर बूंदी। राजस्थान में सोम कागदार सिंचाई परियोजना कहां पर स्थित है? देखिए ये उदयपुर के अंदर है, जिसे अपन झीलों की नगरी के नाम से जानते हैं, ध्यान रखना उदयपुर। निम्नलिखित में से किस स्थान को राजस्थान का देखिए वर्कोयास्क कहा जाता है? माउंट आबू, चूरू, फतेहपुर, उदयपुर। निम्नलिखित में से किस स्थान को राजस्थान का वर्कोयास्क कहा जाता है? किसको कहा जाता है? देखिए माउंट आबू को कहा जाता है, और माउंट आबू कहाँ पर पड़ता है आप लोगों का? सिरोही के अंदर पड़ता है। देखिए पानी के पक्षियों के लिए कौन सा राष्ट्रीय उद्यान अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रसिद्ध है? पानी के पक्षियों के लिए कौन सा राष्ट्रीय उद्यान अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रसिद्ध है? उदयपुर, माउंट आबू, भरतपुर, जयपुर। इसका आंसर क्या होगा? देखिए भरतपुर है जो पानी के पक्षियों के लिए क्या भाई प्रसिद्ध है। झामर कोटडा प्रसिद्ध है, जल्दी जल्दी आप लोग कमेंट करें, झामर कोटडा दो, जल्दी जल्दी बताएं। झामर कोटडा प्रसिद्ध है डोलोमाइट के लिए, रॉक फास्फेट के लिए, जिप्सम के लिए, फेल्सपार के लिए। आप सभी प्यारे बच्चे कमेंट जरूर करते रहें। तो झामर कोटडा रॉक फास्फेट के लिए प्रसिद्ध है। एग्जाम में बार बार ये क्वेश्चन बनते हैं, मिस नहीं करनी है। उत्तरी पश्चिमी रेलवे का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? मोस्ट लगा लो क्वेश्चन। उत्तरी पश्चिमी रेलवे का अलवर, भरतपुर, कोटा, उदयपुर। उत्तरी पश्चिमी रेलवे का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? देखिए जयपुर के अंदर स्थित है उत्तरी पश्चिमी रेलवे का मुख्यालय। निम्नलिखित में से कौन से खारे पानी की झील नहीं है? बताओ भाई, खारे पानी की झील कौन सी नहीं है? देखिए आना सागर झील है ना, ये मीठे पानी की है, ठीक है। कौन सी? आना सागर, याद कर लेना, आना सागर झील है कहाँ पर है भाई? ये अजमेर के अंदर है आप लोगों की अजमेर। अजमेर को जो राजस्थान का क्या कहा जाता है? हृदय भी कहते हैं इसको जो, ठीक है, ये ध्यान रखना। देखिए जाखम बहुउद्देशीय परियोजना राजस्थान के कौन से जिले में स्थित है? जाखम बहुउद्देशीय परियोजना, ठीक है, तो देखिए ये प्रतापगढ़ के अंदर स्थित है। ऑप्शन नंबर डी लगा लेना है। कहाँ पर स्थित है? प्रतापगढ़। और प्रतापगढ़ जो जिला बना था वो कब बना था? देखिए 26 जनवरी 2008 को प्रतापगढ़ नया जिला बना था, ये आपको ध्यान में रखना है। राजस्थान में उन्नीसवीं पशु गणना किस वर्ष में, देखिए किस वर्ष में की गई थी? बताओ भाई, उन्नीसवीं पशु गणना कौन से वर्ष में की गई थी? 2007, 2010, 2012 या फिर 2015। तो उन्नीसवीं पशु गणना कब की गई थी? 2012 के अंदर की गई थी। उन्नीसवीं पशु गणना 2012 के अंदर की गई।
किस प्रकार का ऊर्जा संसाधन पर्यावरण को प्रदूषित नहीं करता? बताओ भाई, पर्यावरण को प्रदूषित कौन सा नहीं करता है? कोयला भाई ये तो करता ही है भाई, पेट्रोल ये भी करता भाई, परमाणु ये भी करता, लेकिन सौर, देखिए सूर्य से जो किरणें आती है ना वो नहीं करती है पर्यावरण को प्रदूषित, ठीक है, इसलिए सौर ऊर्जा बड़ी महत्व योगदान देती है इस बात के लिए। राजस्थान के जोधपुर, जैसलमेर, बाड़मेर और नागौर जिले में मुख्य रूप से कौन सी मृदा पाई जाती है? बताओ भाई। देखिए ये जो जोधपुर, जैसलमेर, बाड़मेर, यहाँ पर जो मृदा पाई जाती है ना कौन सी? लाल मृदा, काली मृदा, पीली मृदा, मरुस्थलीय मृदा। देखिए ये मृदा मिलती है आपकी, देखिए मरुस्थलीय मृदा मिलती है, ऑप्शन नंबर डी लगा लेना, मरुस्थलीय मृदा। राजस्थान की एकमात्र बारहमासी नदी, देखिए जो बारह महीने बहती है ना, उस नदी के बारे में बताना है। लूनी, जाखम, चंबल, खारी। राजस्थान की एकमात्र बारहमासी नदी कौन सी है? ठीक है, तो ये हो गया आपकी चंबल नदी, जिसे हम बारहमासी नदी बोलते हैं। ऑप्शन नंबर क्या कर लेना है, सी लगा लेना है, ठीक है, बारहमासी नदी बिल्कुल हो जाएगी। राजस्थान के निम्नलिखित जिले की अंतर्राष्ट्रीय एवं अंतर्राज्यीय सीमा कौन सी है भाई? ठीक है, जैसलमेर, बाड़मेर, बीकानेर, हनुमानगढ़। राजस्थान के निम्नलिखित जिलों की अंतर्राष्ट्रीय सीमा और अंतर्राज्यीय सीमा के बारे में बताना है। जैसलमेर, बाड़मेर, बीकानेर, हनुमानगढ़। कौन सी होगी? बाड़मेर, ठीक है, बाड़मेर के अंदर तो भाई तेल रिफाइनरी भी है ना, ऐश्वर्या तेल भी है ना, वो यहीं पर ही है। कौन सा बहुत कौन सा भौतिक प्रदेश राजस्थान की जीवन रेखा कहा जाता है? देखिए राजस्थान की जीवन रेखा कौन सा भौतिक प्रदेश कहा जाता है? याद कर लेना है, अरावली की जो पहाड़ियां है ना, ये बिल्कुल सही होगा, ऑप्शन नंबर बी लगा लेना है। कमेंट आप लोग करते रहें और अपने जितने भी मिलने वाले बच्चे हैं, यार दोस्त मित्र हैं, जो भी तैयारी कर रहे हैं 2024 के लिए, अभी से तैयारी कर रहे हैं बीएसटीसी की, ठीक है, बीएसटीसी आपकी पीटीईटी, तो उन सभी के लिए बड़ी उत्तम रहने वाली है, ठीक है। चलिए तो इसका आंसर क्या हो जाएगा भाई? देखिए काकन काकनी तारागढ़ी पहाड़ी, ऑप्शन नंबर डी आप लोगों को लगा लेना है। चलिए महाराणा प्रताप की जन्मस्थली है, इसका आंसर देखो भाई, जवाब भी दो। उससे पहले मुझे पता है कि आप सभी ने लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक कर दो, और सब्सक्राइब जिसने नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि बहुत ही आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट क्लास चलती है। और अगर कोई भी व्हाट्सअप ग्रुप पे नहीं जुड़ा है तो ये हमारा नंबर है छियानवे अस्सी इक्यासी सत्तानवे अट्ठानवे। इस पर व्हाट्सअप ग्रुप पर आप लोग क्या करते हैं, व्हाट्सअप नंबर पर आप हमें एसएमएस कर दो, हम आपको व्हाट्सअप ग्रुप में जोड़ देंगे। और लिंक डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का, वहाँ पर आपका टेस्ट लिया जाता है, तो टेलीग्राम पर आप लोग जरूर जुड़ जाएं, पीडीएफ आपको वहाँ पर उपलब्ध करा दी जाती है, ठीक है। और सब्सक्राइब नहीं किया तो कर देना भाई।
चलिए बताओ। देखिए महाराणा प्रताप की जन्मस्थली चित्तौड़, उदयपुर, हल्दी घाटी या फिर कुंभलगढ़। तो देखिए कहाँ पर हुआ था भाई महाराणा प्रताप का जन्म? कुंभलगढ़ के अंदर हुआ था, ठीक है, बादल महल में। निम्नलिखित में से किस जनजाति की आराध्य देवी चौथ माता है? वह कौन सी जनजाति है जिसकी आराध्य देवी चौथ माता है? देखिए गरासिया, कंजर, सांसी या फिर भील। किस जनजाति की आराध्य देवी चौथ माता है? तो देखिए सांसी जो जाति है ना उसकी आराध्य देवी कौन सी है भाई? चौथ माता हो जाएगी। ऑप्शन नंबर सी लगा लेना। गरासिया जनजाति में एक ही गोत्र के लोगों की एक जो छोटी इकाई होती है ना उसको क्या कहा जाता है? एक ही गोत्र के एक छोटी इकाई को क्या कहा जाता है? देखिए बीजा, माला, फालिया या फिर दजिया। गरासिया जनजाति में एक ही गोत्र के लोगों की एक छोटी इकाई को क्या कहा जाता है? इसे फालिया बोला जाता है, फालिया, ठीक है, एकदम राइट आंसर होगा फालिया। Is the right answer होगा ऑप्शन नंबर सी फालिया। निम्नलिखित पंक्ति किसके लिए प्रसिद्ध है? आ, ये जो पंक्ति है ये किसके लिए प्रसिद्ध है? कि चुंडावत मांगे सेनानी सर काट दियो छत्रानी, ठीक है, सलह कंवर, आनंद कंवर, रूप कंवर, विजय कंवर। ये पंक्ति किसके लिए है भाई? ये जो सलह कंवर है इसका नाम, इसके लिए ये प्रसिद्ध है कि चुंडावत मांगे सेनानी सर काट दियो छत्रानी। देखिए छत्रानी ने अपना सिर काट के दे दिया था भाई, ठीक है, option number A right answer लगा लेना है। देखिए जयपुर को गुलाबी रंग निम्नलिखित में से दिया गया था। जयपुर को गुलाबी रंग, देखिए महाराजा ईश्वर सिंह, महाराजा माधो सिंह प्रथम, महाराजा सवाई राम सिंह सेकंड या सवाई जय सिंह। इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही होगा, ऑप्शन नंबर सी। बोहरा समाज का उर्स कहाँ पर भरता है? जल्दी जल्दी बताएं भाई। बाड़मेर, अजमेर, गलियाकोट या फिर उदयपुर। बोहरा समाज का उर्स कहाँ पर भरता है? तो देखिए ये गलियाकोट के अंदर भरता है। बोहरा समाज का उर्स गलियाकोट के अंदर भरता है, याद रखना है आप लोगों को, गलियाकोट के अंदर बोहरा समाज का उर्स भरता है। बांसवाड़ा व डूंगरपुर के मध्य के भूभाग को किस नाम से जाना जाता है? मोस्ट लगाओ जल्दी जल्दी इस पे, जो बहुत इंपॉर्टेंट है ये। बांसवाड़ा व डूंगरपुर के मध्य के भूभाग को किस नाम से जाना जाता है? कांठल, भाकर, गिरवा, मेवल। आंसर देख लो, इसका आंसर क्या होगा? मेवल, ऑप्शन नंबर डी एकदम सही लिख लेना है। राजस्थान में पंचायत समिति का प्रधान अपना इस्तीफा किसे देता है? पंचायत समिति का प्रधान अपना इस्तीफा किसको देता है भाई? देखिए ये देता है भाई जिला प्रमुख को देता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए लगा लेना है, जिला प्रमुख को देता है, ठीक है। हर क्वेश्चन बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, मिस नहीं करना भाई, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन से खारे पानी की झील नहीं है? इनमें से जो खारे पानी की झील वो नहीं है ना, देखिए सांवर झील तो खारे पानी की है, सभी जानते होंगे। पचपंद्रा बाड़मेर के अंदर है भाई, ठीक है, ये भी खारे पानी की है। लूणकरणसर बीकानेर के अंदर ये भी खारे पानी के, लेकिन ये जो कायलाना है जोधपुर में, ये खारे पानी की झील नहीं है, ये आप लोगों को ध्यान में रखना है। मावट, कौन कौन से बच्चे जानते हैं कि मावट क्या है? राजस्थान के पहाड़ी क्षेत्रों में पैदा होने वाली वनस्पति, राजस्थान में शीत ऋतु में होने वाली वर्षा, यह हो जाएगा आपका सूखाग्रस्त क्षेत्रों में पशुओं के लिए उगाए जाने वाला चारा या रेगिस्तानी क्षेत्र में चलने वाली लू या फिर गर्म। जल्दी जल्दी बताओ तो आंसर क्या होगा इसका, लिख लेना है आप लोगों को। बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है। राजस्थान में शीत ऋतु में, मतलब जो शीतकाल चल रही है ना, तो शीत ऋतु में जो वर्षा होती है ना, उसको ही क्या कहा जाता है? मावठ कहा जाता है, ठीक है। बजेड़ा किसे कहते हैं? मोस्ट लगाओ जल्दी जल्दी। अरे यार आप लोग बातें मत करो, सभी सभी कमेंट करते रहें हर क्वेश्चन का। यार जीतनी है ना जंग, तो कमेंट करते रहिएगा संग। बजेड़ा किसे कहा जाता है? धान की फसल, एक विशेष प्रकार का गोटा, पान का खेत, विवाह की रस्म। बजेड़ा किसको कहा जाता है? तो देखिए जो पान का खेत होता है ना, पान का, उसको क्या कहा जाता है? पान के खेत को बजेड़ा कहा जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी लगा लेना है, पान के खेत को। रेगिस्तान का कल्प वृक्ष है बबूल, फोरा, रोहिडा या फिर खेजड़ी। रेगिस्तान का कल्प वृक्ष कौन सा है? खेजड़ी रेगिस्तान का कल्प वृक्ष है, याद रखना, खेजड़ी रेगिस्तान का कल्प वृक्ष है भाई, ठीक है। तेजाजी का मेला कहाँ आयोजित होता है? इसका मोस्ट लगा लो आप लोग। तेजाजी का मेला कहाँ पर आयोजित होता है? मेड़ता सिटी नागौर, परबतसर नागौर, देशनोक बीकानेर या हो जाएगा गोगा मेडी गंगानगर के अंदर। तेजाजी का मेला कहाँ पर आयोजित होता है? ठीक है, तो ये होता है आपका परबतसर नागौर के अंदर। ऑप्शन नंबर बी लगा लेना, परबतसर नागौर में तेजाजी का मेला आयोजित होता है। राजस्थान में दुलारी योजना का संबंध किससे भाई? दुलारी योजना का संबंध आप लोगों को बताना, ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दुलारी योजना का संबंध किससे है? ठीक है, ये ग्रामीण छात्रों एवं स्कूल जाने हेतु शुल्क बस में यात्रा से, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी एकदम शानदार तरीका से लगा लेना। मोरनी मोड़ना की जनजाति से संबंधित है, जल्दी जल्दी बताओ भाई। भील, मीना, गरासिया, सहरिया। मोरनी मोड़ना के बारे में बताना है, तो किससे संबंध हो जाएगा? मोरनी मोड़ना Meena, is the right answer होगा मीना, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी एकदम परफेक्ट आप लोगों का क्वेश्चन होगा एवं शानदार आप लोगों का क्वेश्चन होगा। गोरबंद आभूषण, अब बताओ भाई, ये क्वेश्चन है एकदम जंग लड़ने वाला है, ठीक है, कि गोरबंद आभूषण है, किसका आभूषण है गोरबंद? ऊंट के गले का, ये बिल्कुल सही होगा। ऊंट के गले का जो आभूषण होता है उसे क्या बोला जाता है? गोरबंद बोला जाता है, ऊंट के गले का आभूषण। देखो इस क्वेश्चन को देखो पहले आप समझो कि तिरिया तेल हमीर हट चढ़े न दूजी बार, यह किस दुर्ग के शासक से संबंधित है? कि तिरिया तेल हमीर हट चढ़े न दूजी बार, है ना। तो रणथंभौर, मेहरानगढ़, चित्तौड़गढ़, आमेर। तो भाई राइट आंसर होगा रणथंभौर, ठीक है, सवाई माधोपुर। फायरे फायरे की जनजाति का रणघोष है, फायरे फायरे के बारे में बताओ। भील, गरासिया, डामोर, मीना। फायरे फायरे की जनजाति का रणघोष है, तो ये हो जाएगा आपका भील जनजाति का रणघोष है। ऑप्शन नंबर ए लगा लेना है, Bhil is the right answer होगा भील जनजाति का, ठीक है ना। राजस्थान का राज्य अभिलेखागार कहाँ पर स्थित है? राजस्थान का राज्य अभिलेखागार बीकानेर, जयपुर, जोधपुर, उदयपुर। राजस्थान राज्य अभिलेखागार कहाँ पर स्थित है?
ठीक है, तो देखो ये कहाँ पर है, ये बीकानेर के अंदर होगा। एकदम ऑप्शन नंबर लिख लेना है, option number A Bikaner is the right answer होगा, बीकानेर। भीलों का प्रसिद्ध लोकगीत जिसे स्त्री व पुरुष साथ मिलकर गाते हैं वो कौन सा भाई? देखिए सुवलिया, झुरोवा, सुपना, हमसीदो। आंसर बताओ, इसका आंसर क्या होगा? हमसीदो। ऑप्शन नंबर डी लिख लेना है, हमसीदो एकदम परफेक्ट क्वेश्चन होगा, हमसीदो। रेगिस्तान का जल महल किसे कहा जाता है? मोस्ट लगा लो जल्दी जल्दी कि रेगिस्तान का जल महल किसे कहा जाता है। देखिए सरडा रानी की बावड़ी, बटाडू का कुआं बाड़मेर, रानी जी की बावड़ी या महिला बाग झालरा जोधपुर। इसका आंसर क्या होगा? देखिए बटाडू का कुआं बाड़मेर, आप लोगों को लिख लेना बटाडू का कुआं बाड़मेर। चित्तौड़गढ़ की किस रानी ने बादशाह हुमायूं से मदद मांगी थी? बताओ भाई, जो चित्तौड़गढ़ की रानी थी उसने बादशाह हुमायूं से मदद मांगी थी। रानी कर्णावती, रानी पद्मनी, रानी प्रेमल देवी, रानी कुंभल देवी। आंसर क्या होगा? देखिए रानी कर्णावती बिल्कुल सही होगा, ऑप्शन नंबर ए करके रानी कर्णावती। ठीक है ना लाडलो। चलिए देखिए बाड़मेर प्रिंट किस नाम से जाना जाता है? अब बताओ भाई, ये है क्वेश्चन दमदार। बाड़मेर प्रिंट किस नाम से जाना जाता है? बादला, अजरक, फड या पिछवाई? कमेंट करके बताओ इसका आंसर क्या होगा। इसका राइट आंसर होगा Ajrakh is the right answer होगा, अजरक है ना, एकदम परफेक्ट क्वेश्चन वाला अजरक है जो, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी लगा लेना भाई। देखिए पटवों की हवेली कहाँ पर स्थित है? अब बताओ भाई ये क्वेश्चन, पटवों की हवेली जयपुर, जैसलमेर, जोधपुर, बाड़मेर, मतलब झुंझुनू। पटवों की हवेली कहाँ पर स्थित है? पटवों की हवेली ऑप्शन नंबर बी जैसलमेर। पटवों की हवेली कहाँ है, जिसे हम पीले पत्थरों के शहर के नाम से भी जानते हैं इसे, तो ये ध्यान रख लेना, जैसलमेर लिख लेना। मेजा बांध बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई। मेजा बांध कहाँ पर है? भीलवाड़ा में, बांसवाड़ा में, अजमेर में या फिर उदयपुर के अंदर। तो मेजा बांध कहाँ पर पड़ता है भाई? ठीक है, तो मेजा बांध पड़ता है आप लोगों का भीलवाड़ा के अंदर, ये आप लोगों को लिख लेना है, ऑप्शन नंबर ए करके लिख लेना है। मेजा बांध कहाँ पर पड़ता है? भीलवाड़ा के अंदर पड़ता है, मेजा बांध भीलवाड़ा में पड़ता है, ठीक है ना। शुष्क वन संस्थान आफरीन कहाँ पर पड़ता है? ये अच्छा क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, बड़ा ही जानदार क्वेश्चन है, समझ में आ जाएगी आपके तो यकीनन बहुत कुछ सीख जाओगे। तो शुष्क वन संस्थान कहाँ पर, आफरीन कहाँ पर पड़ता है? नागौर में, बीकानेर में, जैसलमेर में, जोधपुर में। शुष्क वन संस्थान आफरीन कहाँ पर पड़ता है? देखिए ये पड़ता है शुष्क वन संस्थान आफरीन जो, ये बिल्कुल पड़ता है आप लोगों का जोधपुर के अंदर पड़ता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी करके लिख लेना है, जोधपुर एकदम परफेक्ट शानदार क्वेश्चन होगा, ठीक है लाड लो। अब आगे का क्वेश्चन, इसका आंसर आप हमें कमेंट करके बताना। प्रसिद्ध वेनेश्वर धाम कहाँ पर पड़ता है भाई? ठीक है, देखिए नवा टापरा गांव में, दिशेरी गांव में या भूमगढ़ गांव के अंदर या इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर ना आप कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है। कोई चीज़ समझ में ना आए तो भी आप हमें बताइएगा, मतलब अच्छे से रहो आप लोग, खुश रहो, मुस्कुराते रहो, लेकिन पढ़ते रहो शानदार तरीका से, ठीक है लाडले बच्चों। तो thank you सभी को, दिल से धन्यवाद, जय हिंद, और इसका आंसर बता देना। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलना भाई, ठीक है। अपने यार दोस्त मित्र जो भी बीएसटीसी की तैयारी कर रहा है उन सभी को बताना है, लिंक डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का, और तो प्लीज़ जुड़ जाइएगा, ठीक है। Thank you.